नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की हेल्थ रिलेटेड वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रोस्टेट कैंसर के सिम्टम्स के बारे में। तो अगर आपको प्रोस्टेट कैंसर के लक्षण के बारे में जानना है, ये वीडियो आपके लिए है। आप ये वीडियो इसलिए देख रहे हो कि शायद डॉक्टर ने कहा है कि आपको प्रोस्टेट कैंसर है या फिर आपको प्रोस्टेट कैंसर हो सकता है। अगर आपकी एज 50 साल से ज़्यादा है और अगर आप मेल हो तो आप ये वीडियो ज़रूर देखना। और अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में ऐसा कुछ है तो डेफिनेटली वीडियो को वीडियो को देखें और ख़ुद से जांच करें कि आपकी प्रोस्टेट में कोई भी तरीके का ग्रोथ है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं कि प्रोस्टेट कैंसर के लक्षण क्या होता है। पहली बात बता देते हैं आपको कि प्रोस्टेट कैंसर के मल्टीपल स्टेजेस होते हैं। तो जब पहला कुछ स्टेज रहता है, जैसे कि स्टेज ज़ीरो से स्टेज वन, उस टाइम तक प्रोस्टेट कैंसर कोई भी सिम्टम शो नहीं करता है। तो यहाँ पर बहुत दिक्कत होते हैं कि at the very early point prostate cancer को हम डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं। बाद में जब स्टेज टू थ्री में प्रोग्रेस हो जाता है तब जाके सिम्टम्स इतना सामने आता है कि हमें वो पहचान में लग सकता है। तो जब नॉर्मली प्रोस्टेट के अंदर जो प्रोस्टेट का जो शेप रहता है, हमारी बॉडी में जो प्रोस्टेट ऑर्गन है, बेसिकली ये प्रोस्टेट ऑर्गन सेमिनल फ्लूइड तैयार करता है। और सेमिनल फ्लूइड क्या होता है, ये फ्लूइड जो है ये फ्लूइड न्यूट्रिएंट से भरा हुआ फ्लूइड होता है जो स्पर्म को नरिश करता है और स्पर्म को ट्रांसपोर्ट करने में भी हेल्प करता है, राइट। स्पर्म प्रोड्यूस होता है टेस्टिकल्स में और वो ये सेमिनल फ्लूइड के साथ मिक्स होकर यूरेथ्रा होकर पेनिस से बाहर आता है। तो जब प्रोस्टेट सेल्स ग्रो करने लगे ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में तो प्रोस्टेट में ट्यूमर फॉर्म होता है, ठीक है। ट्यूमर होना के मतलब ये होता है कि नॉर्मल जितना सेल्स होना चाहिए वो सेल बहुत जल्दी से ग्रो कर रहा है और बड़ा सेल बन चुका है, बड़ा हो चुका है। तो इससे क्या होता है, प्रोस्टेट का जो साइज़ होता है वो बड़ा हो जाता है। प्रोस्टेट का साइज़ जब बड़ा हो जाता है उसको हम बोलते हैं बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लासिया या फिर बोलते हैं बिनाइन प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट। तो ये बिनाइन प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट और बीपीई और बीपीएच ये चीज़ जो है ये कॉमन है। और ये बिनाइन, बिनाइन का मतलब वो कैंसरस नहीं है, ट्यूमर तो है मगर वो कैंसरस नहीं है। तो हो सकता है कि किसी इंसान में ये बिनाइन प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट हो और ये बहुत कॉमन है कि किसी इंसान को जब 55 साल से ज़्यादा एज हो जाते हैं तो उनमें बिनाइन प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट बहुत कॉमन सी बात होता है, देखने को मिलता है हमें। उसका मतलब ये नहीं कि वो कैंसर पेशेंट हो गए, नहीं। अब कैंसर कब कहलाएगा, जब ये ट्यूमर धीरे धीरे मॉडिफाई हो जाएगा एक कैंसरस सेल में। कैसे मॉडिफिकेशन हम बाद में वीडियो में बात करेंगे, मगर वो जब कैंसर में कॉज करेगा, कैंसर में तब्दील हो जाएगा, तब जाके प्रोस्टेटिक कैंसर होगा। और प्रोस्टेटिक जब कैंसर हो जाएगा उसके लिए उसके बाद जो है सिम्टम्स धीरे धीरे स्टार्ट होने लगेंगे।
तो चलिए देख लेते हैं स्टार्ट ऑफ सिम्टम्स क्या है। जो प्रोस्टेटिक कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर के सिम्टम्स है उनको हम दो हिस्से में बांट सकते हैं। एक तो symptoms of, uh, genital area, genital area की कुछ कुछ सिम्टम्स और symptoms of other areas of the body. तो जेनिटल एरिया के सिम्टम्स क्या होगा, देखिए आपकी प्रोस्टेट अगर एनलार्जमेंट हो जाए उससे भी आपको पहली बात तो ये होता है कि आप फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, मतलब बहुत जल्दी बार बार आपको यूरिनेट करने की अर्ज आएगा, तो ये पहली चीज़ हो गया। दूसरी चीज़ ये होता है कि आई मीन यूरिनेशन इनकॉन्टिनेंस, मतलब आप यूरिन को होल्ड करके नहीं रख पाओगे और कभी कभार तो यूरिन बाहर ऑटोमेटिकली आ जाएगा, आपका जो कंट्रोल है यूरिन, यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगता है। तो ये दो चीज़ एक साथ एसोसिएट होता है। तीसरी चीज़ होता है कि पेन, दर्द होना। जब आप यूरिनेट करने जाओगे तब आपको दर्द होने लगेगा। फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ, uh, सिम्टम, और वो होता है ब्लड आना, खून आना, ब्लड के साथ खून आना। अब देखो ब्लड के साथ खून तो बहुत, आ, दूसरे कारण में भी हो सकता है, जैसे कि कोई यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया उसके कारण भी हो सकता है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कारण भी, भी आपकी जो प्रोस्टेट है उसमें इन्फ्लामेशन भी हो सकता है। मगर अगर आपको पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है यूरिनेट करने में, फ्रिक्वेंट यूरिनेशन हो रहा है, ब्लड आ रहा है, ये सारे सिम्टम्स एक साथ आ रहा है, तो जाके वो अलार्मिंग सिचुएशन बनता है, तो जाके वो सिम्टम बनता है प्रोस्टेट कैंसर की। तो ये सारे जो सिम्टम्स हमने बताए ये आपको, और एक पेन और दर्द रहता है ये पेल्विक एरिया में, निचले हिस्से का जो पेल्विक एरिया है हमारे, वो पेल्विक एरिया में दर्द होना शुरू होता है। उसके अलावा जो नॉन पेल्विक एरिया का कुछ कुछ सिम्टम्स, जैसे कि आपके बोन, मतलब आपके हड्डियों में दर्द होना शुरू होता है। तो ये दर्द होने के ये मतलब होता है कि जनरली जब प्रोस्टेट कैंसर हो जाता है, स्टेज टू स्टेज थ्री फेज में होता है, तब जो सेल्स होते हैं कैंसर्स की वो प्रोस्टेट से धीरे धीरे माइग्रेट होकर ब्लड के जरिए बोन्स तक पहुंच जाता है और बोन्स में जाके वहाँ पे भी ये कैंसर कॉज करता है। क्योंकि कैंसर का ये एक, अ, ये नॉर्मल सा प्रोसेस होता है कि कैंसर सेल्स इसीलिए डेंजरस है, ये सिर्फ एक ही जगह पे नहीं रहता है, ये धीरे धीरे मूव करता है एक जगह से दूसरी जगह, जिसको हम मेटास्टेसिस बोलते हैं। और ये मेटास्टेसिस के जरिए कैंसर सेल एक जगह से दूसरे जगह जाता है, दूसरे जगह जाके वहाँ पे ग्रोथ करता है। तो ये भी बोन में ग्रोथ करना स्टार्ट करता है तो बोन में भी पेन होता है, हाड़ में, अ, जो हड्डी है शरीर की वहाँ पे पेन होना, दर्द होना शुरू होता है। वेट लॉस दिखाई देता है, ओके, वेट लॉस होगा, सडनली वेट लॉस हो जाना और बोन में बहुत ज़्यादा पेन होना, ये दोनों चीज़ एक साथ मिला। और लोअर बैक पेन, मतलब आपकी ये बैक साइड जो लोअर बैक साइड है यहाँ पे भी पेन होगा, और पेल्विक एरिया जो होता है, जो जेनिटल एरिया, पेल्विक एरिया, वहाँ पे भी पेन होने स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सारे सारे सिम्टम्स होते हैं प्रोस्टेट कैंसर की। और इसके साथ ऑब्वियसली प्रोस्टेट को स्वेल अप लगेगा ही, वो, वो बहुत ही इन्फ्लेम्ड लगेगा, बहुत ही बड़ा लगेगा नॉर्मल साइज से। अब देखो नॉर्मल साइज से प्रोस्टेट अगर किसी का बड़ा है, इसका मतलब नहीं है कि प्रोस्टेट कैंसर हो। नॉर्मली वो प्रोस्टेटोमेगाली कहते हैं और उसको कहते हैं, जैसे कि बिनाइन हमने बता दिया आपको, benign prostatic enlargement, benign prostatic hyperplasia, वो हो, हो सकता है। एज के साथ साथ वो बहुत कॉमन है, पचास साल के ऊपर हो सकता है, पचपन साल के ऊपर और भी ज़्यादा चांसेस होता है।
तो आप किसी एक सिम्टम के ऊपर डिपेंड मत करो। हाँ, अगर फैमिली हिस्ट्री में आपके किसी भी मेंबर को प्रोस्टेट कैंसर हुआ था तो आप अलर्ट हो जाइए, क्योंकि आपके चांसेस जो है prostate cancer, prostate cancer होने की आपकी बढ़ जाता है। सेकेंड थिंग होता है एज, बढ़ती हुई उम्र के साथ ये होता है। अगर बहुत कम उम्र में ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, prostate enlargement हो रहा है, हो सकता है वो बिनाइन हो, मैलिग्नेंट ना हो, मगर आपके एज अगर पचपन से साल से ज़्यादा है, साठ से ज़्यादा है, तो जाके कंसर्न होता है। और तीसरी चीज़ होता है कि आप आ, कैसे लाइफस्टाइल जी रहे हो। आप पर्टिकुलरली कुछ कुछ इंडस्ट्री में काम करने पर म्यूटेशन होने के चांसेस ज़्यादा होता है, जैसे कि कोई हेवी मेटल जहाँ पर एक्सपोजर हो, जैसे कि टैनरी इंडस्ट्रीज़ होता है, मतलब आ, वो जो नॉर्मली हम बोलते हैं कि लेदर टेक्नोलॉजी की इंडस्ट्रीज़ होते हैं, सीमेंट्स होते हैं, या फिर ऐसे कुछ इंडस्ट्री जहाँ पर कोई केमिकल कंपोनेंट अंदर आने से म्यूटेशन हो सकता है, वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये सारी चीज़ देखना है आपको, और आ, ये सारी चीज़ को अगर आप ध्यान में रखें, और अगर आपकी एज, मतलब आपके फैमिली हिस्ट्री में किसी को प्रोस्टेट कैंसर था या फिर है, तो आपकी एज पचास साल क्रॉस होने के साथ साथ आप हर साल खुद को स्क्रीन करें for prostate cancer. Simple prostate examination होता है और उसमें डॉक्टर बहुत आसानी से आपको प्रोस्टेट एग्जामिनेशन कर सकते हैं with their finger, with their hand. इससे डिजिटल एग्जामिनेशन भी अभी मौजूद होता है, जो ट्रांसरेक्टल डिजिटल एग्जामिनेशन बोलते हैं, उससे भी किया जा सकता है कि प्रोस्टेट को हेल्दी है या नहीं, चेक किया जा सकता है। और अगर ऐसा कुछ पाया गया कि हाँ सिम्टम के साथ वो टैली हो रहा है, तो जाके फर्दर डायग्नोस्टिक टेस्ट दिया जाएगा, जैसे कि एमआरआई हो गया, सीटी स्कैन हो गया, उससे और अल्ट्रासाउंड से भी हमें पता चलता है कि प्रोस्टेट में इनलार्जमेंट है या नहीं। और अगर इनलार्जमेंट नज़र आता है तो उसको देखना होता है कि वो कैंसर हो सकता है या नहीं, तो उसके लिए बायोप्सी भी किया जा सकता है। बायोप्सी मतलब एक थोड़ा सा टिश्यू का सैंपल लिया जाता है प्रोस्टेट से, उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखा जाता है कि उसमें कोई ट्रांसफॉर्मेशन या फिर बदलाव हुआ है या नहीं, जिससे कि वो नॉर्मल सेल से कैंसरस बने। तो ये सारी चीज़ से आपको पता चल जाएगा कि आपको प्रोस्टेट कैंसर है या नहीं। मगर अभी के लिए सिम्टम पे ध्यान दे, किसी एक सिम्टम पे नहीं। हो सकता है कि दर्द हो रहा है, यूरिनेशन के टाइम पे पेन हो रहा है, उसके साथ साथ ब्लड आ रहा है, हो सकता है कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो, तो आप जाइए अपने डॉक्टर के पास, स्क्रीनिंग करवाइए। और अगर फैमिली हिस्ट्री में है तो definitely be serious about it, क्योंकि वहाँ पे चांस बढ़ जाता है। ठीक है, तो चलिए ये सारे चीज़ हो गया प्रोस्टेट कैंसर के लक्षण, प्रोस्टेट कैंसर के symptoms in hindi. अगर प्रोस्टेट कैंसर के सिम्टम के बारे में ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, अपने दोस्तों और कलीगों के साथ शेयर करें, अपने परिवार वालों के साथ शेयर करें, क्योंकि ये सीरीज़ ऑफ वीडियो मैंने आपके लिए इसीलिए बना रहे हैं कि टोटल कैंसर सीरीज़ में हम वीडियो बना रहे हैं ताकि आपको कैंसर की जो फियर है उससे आप बाहर रह पाओ और आप खुद को कैंसर के ऊपर देख पाओ। ठीक है, चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you, bye.